Japan में जी सेवन की बैठक के बीच एक्शन में है रूस। यूक्रेन के दर्जनों शहरों पर रूस की बारूदी बारिश हुई है और रूसी फौज ने यूक्रेन में डेढ़ सौ से ज्यादा हमले किए हैं और हमले में शहीद ड्रोन और क्रूज मिसाइल का इस्तेमाल हुआ है। देखिए, ये मैं आपको इसलिए बता रही हूं क्योंकि अभी भी जहां एक तरफ भारत की कोशिशें हैं कि वो उस मंच का हिस्सा बने जिसे हम जी सेवन के नाम से जानते हैं, जहां पर भारत प्रधानमंत्री मोदी शांति का पैगाम दे, वहां पर अभी रूस और इस वक्त यूक्रेन से जो खबरें आ रही हैं वो ये कि बारूदी बारिश का जो सिलसिला है वो रुक नहीं रहा है। और बड़ी एक और खबर आ रही है, रूस की एयर स्ट्राइक पर यूक्रेन का दावा हुआ है। दावा क्या है? दावा यह है कि यूक्रेन ने रूस की तीन क्रूज मिसाइल मार गिराए हैं और रूस के भेजे कई ड्रोन भी हवा में ध्वस्त किए गए हैं। देखिए, ये कुल मिलाकर जो स्थिति बन रही है वो स्थिति ये बताती है कि इस वक्त टेंस माहौल है यूक्रेन और साथ ही रूस के बीच में, और रूस अब बदले की भावना से ये पूरा का पूरा जो एयर स्ट्राइक की बातें हैं वो हो रही हैं। देखिए, मोदी फॉर्मूला किस तरह से काम आएगा और रोकेगा विनाश, दुनिया को भारत से क्या आस है, इसे भी समझना बहुत ज्यादा है। इसके लिए देखिए, इस वक्त मैं आपको ये दिखा रही हूं यूक्रेन में कहां कहां रूस के हमले हुए हैं। ये समझना इसलिए जरूरी है, इसके जरिए आप ये समझ पाएंगे कि कैसे कैसे इस वक्त पूरा का पूरा जो यूक्रेन है वो जल रहा है। यूक्रेन में हम बात कर लें क्रीमिया की, नीप्रो की, डोनेस्क की, इसके अलावा आप पोल्तावा, ये वो जगह है जहां पर सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है। खार्किव तो ऐसा लग रहा है कि एक ऐसा पॉइंट बन गया है जहां पूरी की पूरी अपने गुस्से की, अपने हथियारों की भड़ास रूस निकाल रहा है। सुमी भी एक वो हिस्सा है जहां से लगातार हर दो दिन तीन दिन के बीते, जैसी दिन बीतते हैं वैसी वो खबरें आने लगती हैं कि यहां पर लगातार हमले हो रहे हैं। लेकिन इस वक्त पूरा का पूरा यूक्रेन रूस के बारूदी बारिश की वजह से जल रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि इन तस्वीरों के बीच जो मैं आपको ये तस्वीर दिखा रही हूं, इस तमाम तस्वीरों के बीच एक पॉजिटिव साइन जी सेवन के तौर पर प्रधानमंत्री मोदी का जापान में पहुंचना माना जा रहा है। मोदी फॉर्मूला किस तरह से रोकेगा विनाश, ये देखिए इस वक्त चौबीस घंटे में रूस की बारूदी बारिश की एक अगली जानकारी, बाईस हमले हुए हैं शहीद ड्रोन से, सबसे पहले मैं आपको ये दिखा रही हूं। उसके बाद छह हमले हुए हैं कैलिबर क्रूज मिसाइल से, सोलह हमले किए गए हैं लड़ाकू ड्रोन से और उनतीस हमले हुए हैं मीडियम रेंज मिसाइल से। इसके बाद बारी आती है एयर स्ट्राइक की। देखिए, बहुत ज्यादा एयर स्ट्राइक की खबरें आ रही हैं जिसे लगातार tv nine Bharatvarsh आपको दिखा रहा है, जिसमें उनतालीस हमले हुए हैं और रॉकेट अटैक तो मतलब ऐसी स्थिति हो गई है कि पचास हमले हो चुके हैं। और ये वो स्थिति है जहां पर यह सिलसिला आने वाले वक्त में कब रुकेगा नहीं कहा जा सकता है। कमर आगा जी इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं। कमर आगा जी, ये जो फैक्ट्स मैंने आपको दिखाए हैं सर, हमारे व्यूअर्स को दिखाए हैं, आपको क्या लग रहा है मौजूदा वक्त में इस रात की सुबह कब तक हो पाएगी?
देखिए, मुझे तो नहीं लगता है, ये तो ख़ास तौर से आज जो इस वक्त बॉम्बिंग हो रही है ये जी सेवन की वजह से भी हो रही है। जी सेवन के अंदर उनका अपना एक एजेंडा है russia के ख़िलाफ़ बात करने का, एक russia के ख़िलाफ़ वो बड़ा महाज बना हुआ है और वो दूसरी तरफ ये russia ये दिखाना चाह रहा है कि हम अभी भी स्ट्रांग हैं और हम आपकी जितनी भी कोशिशें हैं उसको नहीं मानेंगे। तो ये दोनों के वर्चस्व की लड़ाई है। जी सेवन जो है वो अपना उसकी कोशिश ये है कि दोबारा से वो चाहती है कि उसका जो ग्लोबल स्टेटस था, जो उसका ग्लोबल एक स्थिति थी, वर्चस्व बना था, इस मीटिंग में तय ये हो रहा है कि किस तरीके से उसको बनाया जाए, क्योंकि जी ट्वेंटी क्योंकि जो दूसरे कुछ रीजनल ग्रुपिंग्स जो हैं ग्लोबल साउथ के, ख़ास तौर से देखा जाए तो ब्रिक्स और उनके अलावा इस तरह के दूसरे ग्रुप्स हैं, वो बहुत तेज़ी से इमर्ज कर रहे हैं। डी डॉलराइजेशन का एक प्रोसेस चल रहा है। बीस पच्चीस बड़े देश जो हैं, जिसमें से छः देश ऐसे हैं जो ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन हैं, जो पहले पूरी तरह America के साथ जुड़े हुए थे, अब वो इंडिपेंडेंट पॉलिसी भारत वाली लाइन पे आते चले जा रहे हैं और ब्रिक्स को ज्वाइन कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा क्लैश दोनों के बीच में, ये बड़ी ख़तरनाक स्थिति है इस वक्त दुनिया के अंदर। प्रधान अच्छी बात ये इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी जी को भी बुलाया है उन्हीं ने कि मोदी जी की एक ऐसी वॉइस है जो दोनों तरफ सुनी जाती है। भारत का एक बड़ा यूनिक स्टेटस है, इसलिए कि दोनों की कोशिश है, भारत को चाहते हैं कि वो अपने पल्ले में खींचने की, एक तरफ तो पश्चिमी देश हैं तो दूसरी तरफ हम देख रहे हैं russia.
ठीक है, ठीक है सर, आप जो बात कह रहे हैं, मैं मंजू जी से भी उस पर रिएक्शन चाहती हूँ। मंजू जी, क्या आपको लगता है कि अब इस वक्त जो स्थितियां बनी हुई है, इस पूरी स्थिति को क्रेमलिन पर हुआ जो अटैक है उससे जोड़कर रूस देख रहा है, और जहां जी सेवन की मीटिंग चल रही है वहीं दूसरी तरफ एक बदले की भावना के तहत ही वो सारी बातों को अब आगे बढ़ा रहा है, यानी एक्शन के रिएक्शन के तौर पर इस पूरी घटना को ले रहा है रूस?
बिल्कुल, रूस देख रहे हैं कि zelensky को भी बुलाया गया है और वहाँ पे गए हैं वो as a special invitee G seven की मीटिंग में। तो एक वो और एक मैसेज देना चाह रहे हैं कि हम अगर आप हमें अटैक करेंगे आपको डबल अटैक करेंगे, और वो बिल्कुल इस वक्त मूड में नहीं है बात करने की। लेकिन आ, मुझे लगता है कि रूस को भी आ, अपना एटीट्यूड बदलना पड़ेगा और वेस्टर्न कंट्रीज़ को भी थोड़ा अपना इसको रीनेगोशिएट करने पड़ेंगे आपस में और यूक्रेन के साथ to find a peace formula, क्योंकि अब ये बहुत पंद्रह महीने हो चुके हैं इस इस लड़ाई को, इस कॉन्फ्रंटेशन को, और कहीं भी कोई भी हार जीत किसी की नहीं हो रही, कभी किसी की कभी किसी की। तो ये बहुत ही एक रूस का भी जो ये रिएक्शन जो दे रहे हैं और जो कह रहे हैं अच्छा आप उनको आर्म्स दीजिए हम उसको भी डिस्ट्रॉय करेंगे, हम उसे डबल अटैक करेंगे, ये जो अटैक काउंटर अटैक जो चल रहा है इससे तो कोई हल निकलेगा नहीं। और इंडिया का जो आ, रहा है हमेशा अप्रोच और एडवाइस रही, और शायद आज मोदी जी को अगर ये मिलेंगे तो शायद ये इस बात पे भी चर्चा होगी कि this is only negotiation और डिप्लोमेटिक uh, तौर तरीके से ही इसका uh, uh, वो गिव एंड टेक करके, नेगोशिएट करके ही इसका समाधान निकलेगा, नहीं तो ये लड़ाई चलती रहेगी। क्योंकि।
देखिए मैम, एक और इंपॉर्टेंट बात है कि बहुत सारी बातें और हैं जो इस पूरे घटना के दौरान एक और घट, इस लगातार जो तस्वीरें और जानकारी आ रही है उसमें हमारे आम बोलचाल में कहा जाता है मिर्ची लगना। तो विशंबर दयाल जी, ये मिर्ची कहीं zelensky जो पी एम से मिलने वाले हैं, ये जो मुलाकात है इसको लेकर जानकारी आ रही है, इसमें भी थोड़ी बहुत गुंजाइश होगी?
नहीं, देखिए ऐसा नहीं होगा। मेरा मानना यह है कि भारत बहुत क्लियर कर चुका है अपना स्टैंड, और प्राइम मिनिस्टर मोदी अगर मिलते हैं कहीं zelensky को तो मैं समझता हूं कहीं ना कहीं russia भी ये ड्रॉ करता है इससे कि कहीं ना कहीं पीस एफर्ट है। देखिए, भारत आज के दिन russia के जो जेन्युइन थिंकर्स हैं, जो जेन्युइन लोग हैं, वो ये समझते हैं कि ना China और ना यूरोप और ना कोई कंट्री आपका इतना सच्चा साथी है जितना भारत आपका सच्चा साथी है, क्योंकि पीपल टू पीपल हमारे रिलेशंस हैं, डिप्लोमेट टू डिप्लोमेट हमारे गहरे रिलेशंस हैं, वेरियस प्लेटफॉर्म्स हैं हमारे जहां हम इंटरेक्ट करते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी अगर zelensky प्राइम मिनिस्टर मोदी से मिलते हैं या उनकी बातचीत होती है तो मैं समझता हूं ये अच्छी बात है और रशियंस इसको अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन जहां तक हकीकत यह है कि जो लोग इसमें पीस ला सकते हैं वो ऐसी जगह, हिरोशिमा जैसी जगह पर लड़ाई की बात करने गए हैं, ना कि पीस की बात करने गए हैं। अगर पीस की जरूरत है, आज दुनिया को पीस चाहिए, यूक्रेन और russia के बीच में शांति चाहिए और और कई हॉटस्पॉट्स हैं जहां शांति चाहिए।
ठीक है।
अगर ये शांति नहीं आती है तो इन्फ्लेशन बढ़ती जा रही है, गरीबी बढ़ती जा रही है और इकोनॉमिक क्राइसिस बढ़ता जा रहा है, ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस बढ़ता जा रहा है।
और ये शांति का जो दूत इस वक्त कोई देश अगर नजर आ रहा है वो देश भारत है, इसमें किसी को शक शुबा नहीं है।